LotusAyurvedaIndia में आपका स्वागत है। मैं हूं Utpal Chaudhary। आज हम बात करेंगे चेहरे पर लगाएं पपीते से बने ए फेस पैक, मिलेगी निखरी और बेदाग त्वचा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पपीता सेहत के साथ साथ चिकन स्किन के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। ये विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है। ये सभी पोषक तत्व त्वचा की समस्या को ठीक करने में मदद करते हैं। पपीता त्वचा को एक्सफोलिएट करता है और चेहरे पर मौजूद डेड स्किन एक्स्ट्रा ऑयल को हटाता है। साथ ही ये त्वचा में नमी को लॉक करता है और ड्राई स्किन की समस्या को दूर करता है। पपीते में पपैन मौजूद होता है जो दाग धब्बों और पिगमेंटेशन को मिटाने में काफ़ी प्रभावी माना जाता है। चेहरे पर पपीता लगाने से पिंपल्स, झुर्रियाँ, फाइन लाइंस और टेनिंग की समस्या दूर हो सकती है। अगर आप नियमित रूप से चेहरे पर पपीते का फेस पैक लगाएंगे तो इससे त्वचा की रंगत में सुधार होगा और निखार भी बढ़ेगा। हम आपको पपीते का फेस पैक बनाने और लगाने का तरीका बता रहे हैं, तो आइए शुरू करते हैं। glowing skin के लिए पपीते का फेस पैक, तो उसके लिए आपको शुरुआत करना है पपीता और शहद का फेस पैक। glowing skin बनाने के लिए आप पपीते और शहद का फेस पैक लगा सकते हैं। इसके लिए आप एक कटोरी में दो चम्मच पपीते का गूदा लें, इसमें एक चम्मच शहद मिला लें। इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इस फेस पैक को अपने चेहरे पर लगाएं। दस से पंद्रह मिनट के बाद पानी से चेहरा को धो लें। आप इस फेस पैक को हफ्ते में एक से दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे कील मुहासे दूर होंगे और त्वचा मुलायम बनेगी। आप इस फेस पैक को हफ्ते में एक से दो बार ही यूज करें, उससे ज़्यादा यूज ना करें। अगला फेस पैक है पपीता और एलोवेरा। एलोवेरा त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें विटामिन ई होता है जो त्वचा को मॉइस्चराइज रखता है। वहीं इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट त्वचा की पिगमेंटेशन को और दाग धब्बों को दूर करने में मदद करता है। शहद और एलोवेरा का फेस पैक लगाने से त्वचा की रंगत भी सुधरती है। इसके लिए आप कटोरी में दो चम्मच पपीते का गूदा लें, इसमें दो चम्मच एलोवेरा जेल मिला लें। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अपने चेहरे पर लगाएं। लगभग पंद्रह मिनट बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें।
हमारा अगला फेस पैक है पपीता और दूध का फेस पैक। निखरी और बेदाग त्वचा पाने के लिए आप पपीते और दूध का फेस पैक लगा सकते हैं। इसके लिए एक कटोरी में दो चम्मच पपीते का गूदा लें। इसमें दो तीन चम्मच कच्चा दूध मिला लें। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अपने चेहरे पर अप्लाई करें। 10 से 15 मिनट बाद हल्के हाथों से स्क्रब करें। इसके बाद ताज़े पानी से चेहरे को धो लें। बेहतर रिजल्ट के लिए हफ्ते में दो से तीन बार इस फेस पैक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला फेस पैक है पपीता और नींबू का फेस पैक। नींबू में साइट्रिक एसिड होता है जो चेहरे पर मौजूद एक्स्ट्रा ऑयल और डेड स्किन को साफ करने में मदद करता है। वहीं पपीता डार्क स्पॉट्स और टैनिंग को दूर करने में प्रभावी होता है। पपीता और नींबू का फेस पैक बनाने के लिए आप एक बाउल में दो चम्मच पपीते का गूदा लें, इसमें एक चम्मच नींबू का रस मिलाएं और एक चम्मच शहद मिला लें। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इसे अपने चेहरे पर अप्लाई करें और 15 से 20 मिनट के लिए ऐसा ही लगा हुआ छोड़ दें। उसके बाद पानी से चेहरे को धो लें। बेहतर रिजल्ट के लिए हफ्ते में दो से तीन बार इस फेस पैक का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं और कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी आपके हर प्रश्न का जवाब देने का। धन्यवाद।